नमस्कार आरे नियूस देख रहे हैं आप मैं हूँ आपके साथ पलवी सेंग उत्राखन बुलेटिन की शुरवात करेंगे अलमोडा से जहां पर लो वोल्टेज की समस्य अगे चलते कोटेश्वर, शशीखाल, पंपिंग, योचना से पिछले चार दिनों से पाने क्या पूर्टी नहीं हो रहे है बता दे आपको कि मौलेखाल तेहसील मुख्याले में बाजार समेच सो ऐसे गाउं हैं जो अलगबंग 20,000 जनता रहती है लेकिन पेज़ल संकट यहां बना हुआ है जोसी ये लोग जूज रहे हैं बता दे आपको इस ओरान पेज़ल निगम और उटजा निगम इस और उदासीन बने हुए हैं कोटेश्वर सशिखाल पंपिंग योजना से तैसिल शेत्र के अंतरगत 100 से अधिक गाउं की करीब 20,000 से जादे की आबादी को पेज़ल अपूर्टी होती है और इसे योजना से पिछले 4 दिन से पानी सप्लाइ नहीं हो रही इस कारण तैसिल ब्लॉक मुख्याले, मौकेलाल, बाजार, समेट कई आसपास कैसे गाउं है जहां पर 100 से अधिक गाउं की 20,000 आबादी पेज़ल संकर्ट से जूजने को मजबूर है पानी नहीं आने की वज़े से लोग दूर दराज स्थिती में जो स्थित नाले हैं और सड़क के नारे जो स्तापित हैंड पंप है, वहां से पानी लाकर अपना गुजर बसर कर रहे है लोगों का आरूप है कि योजना से आए दिन पानी के आपूर्टी बादित रहती है पर पेजल निगम इसोर ध्यान नहीं दे रहा चार दिन से पानी नहीं आने पर लोग प्राकरते एक जलस्त्रोत्रों से पानी लेने के लिए मजबूर है पानी के इंतिजाम करने में भी उनको काफी समय लगता है और काफी समय बरबाद होता है पालतु जानवरों के लिए भी पानी जुटाने में समस्याएं उत्पन हो रहे हैं लोगों का आरूप है कि कड़ी मशक्कत के साथ उन्हें पानी की जो पूर्ती है उसको करना पड़ रहा है और इस बीच नैनिताल जिले का हलदवानी शहर अपराद का गड़ बनता जा रहा है काट गोदाम से हलदवानी पहुंचने में ही करीब चार गुना अपराद बढ़ने लगे हैं पुलिस का Crime and Criminal Tracking Network और सिस्टम ये बता रहा है कि साल 2022 के 6 महीने की स्थिदी देखी जाए तो हलदवानी कोतवाली में जनवरी से लेकर अब तक 341 वन बुलपुरा में 205 मुखानी में 153 पन और काट गोदाम में 82 मुकदमे दर्च किये गए साल 2020 की बात करें तो इस तरह के अपराद का ग्राफ 24 जुलाई तक पहुंचा था और इसी तरह अन्य थानों की स्थिती भी देखने को मिली थी जों सबसे कम अपराद काट गोदाम थाना शेतर में देखने को मिले हैं साथी साथ मौसम भाग ने प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश का लट जारी कर दिया है मौसम विभाग ने पूरवानुमान लगाया है और इस पूरवानुमान के मुताबक आने वाले चार दिन उत्राखण के लिए भारी हो सकते हैं इसी के चलते प्रदेश में अगले चार दिनों में एक दिन यलो अलर्ड और तीन दिन का औरंज अलर्ड जारी किया गया सो मवार को जिन जिलों में येलो अलट ज़ारी किया गया है उसमें दहरादून नैनिताल बागेश्वर शामिल है आपको ये भी बता दें कि मौसम विबाग ने 5, 6 और 7 जुलाई को भी दहरादून टिहरी पोड़ी नैनिताल और चंपावत में भारी बारिश की संभावना जटाई है मौसम विबाग के मुताबिक 7 जुन को भी पितोरागर, बागेश्वर, नैनिताल, दहरादून, टिहरी, पोड़ी, चंपावत में भारी बारिश हो सकती है और इस बीच रुक करेंगे हरिद्वार का जहां पर मिठाई की दुनिया में जाना पहचाना नाम गोएल स्वीट्स के मालिक से 20 लाग रुपई के रंगदारी मांगने का मामला सामने आया और इस मामले का पुलिस ने चंद ही घंटों बाद खुलासा कर दिया है साधी साथ रंगदारी मांगने वाले आरोपी को गरफतार कर लिया गया पुलिस के मताबिक आरोपी इंजिनरिंग का एक चात्र है और गोएल स्वीट्स के यहां पर पहले कैश्चर रह चुका है वो अपना रेस्ट्रिंट कोलना चाता था जिसके लिए उसे पैसो की जरूरत थी और उसने यह रास्ता अपनाया है पुलिस ने आरोपी को फिलाल के रफतार कर नयायाले के सामने पेश किया अब उसे जेल भेजने की तयारी की जा रही है तो यह दूसरे आरोपी की तलाश भी इस वक्त जोरो पर है आपको बता दे कि अंजान नंबर से गोईल स्वीट्स के मालिक को एक मेसेज आया मेसेज पर रंगदारी मांगे गई थी और रकम ना देने पर जान से मारने की धंकी भी दी गई पुलिस ने मुगदमा दर्च कर जाच शुरू की थी लेकिन जिस नंबर से मेसेज भेजा गया पुलिस ने जाच करते हुए ततकाल ही आरोपी तक की जो सफ़र दावताय किया और इस आरोपी को धर दब हो चा गया है बता दें फिलाल पुलिस ने इसारोपी को इराज़त में लेकर पूश्टाज की तो सारा चुठा सामने आ गया काफ निकाला गया वहां से में कुछ इडेश पराग थी उसकी तहर तक जाते हुए हमें एक आदमी का नाम प्रकाश मैं उसको उठाया गया उसको पूरा करने के लिए इसके दिमांग में एक नलब ये रंगडरी वाली बात आई और जिसके तहर उसने इस गतना को कारिद किया और इस बीच विधानसभा का बजट सत्र ग्रीश मकाली इन राज़जानी गैरसौन में नहीं कराय ज़ाने से आहत पूर्मुक्यमंतरी अरिश रावत ने 14 जुलाई को वहां किसी सरकारी दफ्तर में सांकेतिक तालाबंदी की घोशना की है उन्हाने कहा कि लोग कह रहे हैं सरकार गैरसौन को भूल गई लेकिन जब तक वो जदा है गैरसौन के मुद्दे को मढणे नहीं देंगे driven के मुद्दे पर पूर्व सीम ने धामी सरकार पर भी हमला बोला है बदा दे आपको कि उन्होंने कहा कि विदान सभा में संकल्प पारित होने के बाद भी ग्रीश मिकालीन सत्रवान नहीं कराया जाना दुर्भाग के पूर्ण है कहा ये भी गया कि संकल प्रपारित होने के बाद तीसरा गरीश मिकाल है लेकिन इस दोरान गैरसोंड को राजधानी बनाना तो छोड़िये मुके बंती ने एक राद महां बिताना भी मुनासिब नहीं समझा सरकार के प्रतीक के तौर पर वहां कुछ नहीं है उन्होंने कहा है कि वो सरकार को गैरसोंड को भूलने नहीं देंगे और द्वीच पहाडों में स्वाथ सुविधाओं की बानगी रविबार को उस समय देखने को मिली जब प्रसफ की पीड़ा से करा रही एक गरबवती को सामुदाइक स्वास्तर केंदर में इलाज नहीं मिला नवजात का पैर बार निकल कर निकला था लेकिन डॉक्टरों ने ये कहकर प्रसफ कराने से इंकार कर दिया कि बच्चे की धड़कन बंध है बाद में राने खेत में ले जाते समय एम्बुलेंस में फार्मसिस्ट की मदद से प्रसफ किया गया बता दें आपको कि गैर्सवन ब्लॉक के ग्राम पंचायत कौलानी के तोक खोलिधार निवासी कुसम देवी जिनकी उमड़ 23 साल है रविवार को करीब डेड़ किलो मीटर पैदा चलने के बाद वो सड़क तक पहुंची यहाँ पर परिजनों ने उसे टैक्सी के करीब 18 किलो मीटर दूर CSC चौकुटिया लेकर पहुंचे परिजनों के अनुसार कुसम की प्रसफ पीड़ा इतनी बढ़ चुकी थी कि बच्चे का पैर बहार निकलने लगा लेकिन CSC में तना जॉक्टरों ने प्रसफ कराने से साफ इंकार कर दिया उनका ये कहना था कि बच्चे की धड़कन रुक चुकी है और यही कहकर बच्चे को ड्रेफर कर दिया गया कि बच्चे की धड़कन बंद हो चुकी है ज्यादा विलम करने पर महिला के लिए भी खत्रा पैदा हो सकता है आरोब है कि एक डॉक्टर ने पुलिस बुलाने की धमकी तक देडा ली एंबुलेंस की फार्मसिस्ट सरीता खंपा ने आरोब लगाया है कि इस दौरान CAC में डॉक्टरों का वैवार बिलकुल अच्छा नहीं था वो थोड़ा रूची लेते तो बच्चे के पैर अंदर डाल सकते थे लेकिन लटकते पैरों में ही रेफर कर दिया गया जो की उच्चत नहीं था रेफर करने की मजबूरी में गर्बवती को बाहर लेचाने जरूरी था और इस दौरान एंबुलेंस में ही महीला का प्रसव इस फार्मसिस्ट ने करवाया है इस बीच मौनसून आगमन के साथ साथ उत्राखंड के कई लाकों में भारी बारिश के चताबनी जारी है साथे साथ इस दौरान पहाड़ी लाकों में यात्रियों और अन्ने स्थानिय लोगों के लिए भी समस्याइं बढ़ चुकी है हालिया खबरों के तहट देरादून आगमें भारी बारिश के चलते पेड उखड कर सडकों पर गिर गए हैं इसी के बीच देरादून की सडकों पर जो गाड़ियां हैं उनके बोनट पर पेड गिर रहे हैं जिसकी वज़े से गाड़ियां चतिक रस्त हुई बदाय जो रहे कि भारतिय मौसम विग्यान में भाग ने भी उत्राखण में जुलाई के महीने में पहले सप्ता में ही भारी बारिश होने को लेकर अलट चारी किया था साथी साथ पहाड़ी इलाकों में यात्रा कर रहे लोगों को विशेश रूप से सतर्क और सजग रहने की हिदायत दी गई मौसम के मौनसून के जो मौसम है उसके आमतोर पर पहाड़ी इलाकों में पेड तूटने की घटनाए सामने आती रही है बुसकलन, पहाड़ से पत्ता तूटकर गिरना ऐसी तमाम समस्याएं मौनसून के समय पहाड़ी इलाकों में देखने को मिलती है और इसी सम्मंद में जो समस्याएं हैं वो बनी रहती हैं इसी को लेकर खास्तोर पर परजगों को विशेश रूप से साबधान रहने की आवशक्ता बताई गई और उद्रखन के खटीमा के सुनपहर गाउं में भैस को नदी पार करा रहे 13 साल के एक बच्चे को मगरमश्ट ने अपना निवाला बना लिया है बताजवाराय की मगरमच ने नदी में इस बच्चे को पहले खीश लिया और इसके बाद उस बच्चे को निकल गया है बताजवाराय की इस दोरान आकरोशित ग्रामीडों ने वनविभाग की मदद से एक मगरमच को पकड़ा आनन फानन में वन्विभाग ने मगरमच का सरकारी एस्पताल लेकर एक्सरे भी करवाया गया लेकिन एक्सरे में मगरमच का पेट खाली मिला है इस बीच वन्विभाग की टीम मगरमच को रुद्रफूर लेकर गई और वहीं बच्चे का कोई बता नहीं चुल सका उदर मुक्यमंत्री पुषकर सिंग धावी ने पीड़त परिजनों से वारता कर हर संबब मदद का भरोसा दिलाया है दरसल ग्रामीनों के मताबिक खटीमा से यूपी बॉर्डर से लगे संसुनपुर गाउं में 13 साल का एक बच्चा वीर सिंग देभा नदी के पास भैंस को पार करवाने गया था बदाय जा रहा है कि तभी एक मगरमच ने उसे पानी में खीच लिया मासुम बच्चे को मगरमच द्वारा निवाला बनाय जाने की सूचना पर मौगे पर ग्रामीनों का हुजूम लग गया सूचना पर पुलिस और वन विबाग की टीम भी घटना सल पर पहुंची और इस भी स्टार्टप को बढ़ावा देने के लिए प्रदेश के दस युवाओं को सर्व स्रेश नवाचार आइडिया का पुरुसकार दिया जाएगा छे जुलाई को होने वाले समारों में मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी युवाओं को पुरुसकार से समानित करेंगे साथी साथ सरकार की ओर से पचास-पचास हजार रुपई का पुरुसकार राशी दी जाएगी और स्टार्टप शेतर में नवाचार आइडियास तलाशने के लिए उद्योग विभाग के ओर से हर साल प्रदेश के उच्च सिक्षक संस्थानों में बूच कैम्प आयोजित के जाते हैं इसमें युवाओं को अपने नवाचार आइडिया को रखने का मौका मिलता है इस बीच दिसंबर में विभागने नवाचार आइडिया के लिए बूच कैम्प के माध्यम से करीब 50 से अधिक युवाओं का चैन भी किया था 6 जुलाई को ही आयोजित किये गए इस पुसकार वित्रित समारों में मुक्यमंत्री पुष्कर सिंग धामी के माध्यम से 10 युवाओं को समानित किया जाएगा सरकार की ओर से 50-50,000 रुपे का पुरुसकार जो दिया जाएगा उन्हें वो राशी दी जाएगी युवाओं को और आपको ये भी बता दें कि इस बीज प्रदेश में अब तक 117 स्टार्टप को सरकार ने मानिता भी दी इसमें से कई स्टार्टप ऐसे हैं जो काफी अलग हैं और काफी स्टार्टप ऐसे हैं जो अलग-अलग शेतर में बहतर काम कर रहे हैं और अब रुक करेंगे गली खबर की ओर जो कि 36 गड़ से है 36गर में इस वक्द जमाजम और मूसलाधार बारिश हो रही है और इस बारिश का प्रकोप देखने को मिला जिसका नतीजा आज जानच की चामपा में दिखा है बताय जो रहा है कि मुस्ताथार बारिश के चलते नदियों का पानी और नदियों का जलस्तर जो है वो काफी बढ़ चुका है नदी में नहा रहे इस दोरान दो यूवक बह गए हैं दरसल ये पूरा मामरा है पामपड विधान सबाश शेतर के गाउं पंचाय पंगाव का यहाँ पर नदी के पानी का जलस्तर काफी बढ़ गया और इसमें नहा रहे दो यूवक नदी के पानी में बहने लगे इससे देखते ही ग्रामिनों दोरा बचाने की कोशिश की गई कड़े मुशकत के बाद ग्रामिनों ने एक यूवक को बचा लिया लेकिन तूसरा यूवक पानी के बहाफ में बहता चला गया बताया जा रहा है कि इस वक्त उस दूसरे यूवक की तलाश जारी है मिली जानकारी के अनुसार पन गाउन नाले के स्टॉप में दोनों बच्चे ये नहा रहे थे लेकिन इसी दौरान ये पूरी घटना हुई जिसमें एक बच्चे को बचा लिया गया जबकि दूसरा अभी भी लापता है बच्चे दौरा जिस बच्चे को बचा लिया गया उसका नाम उमेश उम्रा है जिसकी उम्र 19 साल है और नदी में बैगए दूसरे यूवक का नाम सेमंत यादब बताया गया है जिसकी उम्र 22 साल है साथ ही आपको बता दे कि लापता यूवक की तलाश करने के लिए मौके पर एसक्यू की टीम भी मौजूद है और यूवक की तलाश लगातार जारी है और इस घटना के बाद पूरे मामले की जाच में प्रशासने का दिकारी अभी भी चुटे हुए है आप देख सकते हैं यहाँ पर नदी का बहाफ कितना ज्यादा तेज है और यह बताय जा रहा है कि लगातार हो रही बारिश और मुस्तलधार बारिश की वज़े से नदीों का जलस्तर बढ़ चुका है और इसी दोरान यह दुर्गटना घटी जब तो युवग यहाँ पर नहाने के लिए नदी में पहुँचे थे और दुर्गटना वश एक युवग इसमें बह चला है जबकि दूसरे को बचा लिया गया फिलाल गोता खुरों की मदद से और पुलिस की जुरेस की टीम हा मवजूद है उसकी वज़े से दूसरे युवग जो भै गया है उसकी तलाश की जा रही है लेकिन इस बीच नदी का जलस्तर बढ़ चुका है और लगातार यह अपील लोगों से की जा रही है देश के कई इलाकों में और कई जिलों में तेजी के साथ बारिश हो रही है और मौसम भाग की तरफ से भी अलट जारी कर दिया गया है और लगातारी अदायत दी जा रही है कि साबधानी बढ़ती जाए इसे बीचे मामला सामने आया जांजीर चांपा से जहां पर कोई दो यूवा के नदी में नहाने के लिए पहुँचे थे लेकिन जलस्तर बढ़ा होने की वज़से और नदी के तेज बहाफ की वज़से ये दोन नदी में बैग गए जिसमें से एक को बचा लिया गया है और दूसरा भी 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 लापता है और इसी कबर के साथ ही बुरच रूमे फिलाल के लिए इतना ही बने रहे हमारे साथ देखते हैं आरे निउस